प्रधानमंत्री आवास योजना उन परिवारों के चेहरे पर खुशी की लहर लेकर आई है जो दशकों से जोपडी नूमा कच्छे मकानों में रहने को मजबूर थे। प्रधानमंत्री आवास योजना से उत्तर प्रदेश में बड़ी संख्या में गरीब परिवारों को अपना घर मिल रहा है। इस योजना से वर्ष 2020-2021 में उत्तर प्रदेश के 12 बंकी जिले में करीब 12,000 परिवारों को अपने पक्के घर का सपना उनका पूरा हुआ है। ये है यूपी के 12 बंकी जिले में नवाब गंच तहसील की पारा खंदोली ग्राम पंचायत का चंदोली ग्राम। इस गाउं के दरजनों परिवारों में इन दिनों खुशी की लहर है। दश्कों से जोपडी में गुजर बसर करने वाले ये परिवार आज बेहत खुश हैं क्योंकि आज इने अपने घर का पता मिल गया है अब बारिश इने परिशान नहीं करी की ना ही सर्दी में इने ठिटूरना पड़ेगा क्योंकि अब इनके सर पर भी है पक्की छट और इनका अपने पक्के घर का ये सपना पूरा हुआ है प्रधान मंत्री ग्रामीन आवास यूजना से अब मोधी जी हमको ये मकान दे दिये हैं तो हमको बहुत आराम है प्रधान मंत्री ग्रामीन आवास यूजना से उत्तर प्रदेश में बड़ी संख्या में बेघर परिवारों को अपना पक्का घर मिला है ये सिलसिला लगातार जारी है वर्ष 2020-21 में जिले के 15128 गरीब प 20,000 रुपए दिये गए थे इसमें से 11,893 लाभार की ओनी अपना पक्का मकान बना लिया परधान मंत्री श्री नारिंद मोधी जी ने परधान मंत्री आवास दिया हमको च्छत नसीब हुई इसलिए हम परधान मंत्री जी को तहे दिल से नमसकार देवत धन्यवाद करते है पहले जो पड़ी रहा है तो बानी बरसत रहा है लड़का बच्चा भीज जात रहा है तो हमका मोधी जी माकान देनी है कच्चे माकान था बच्च परपड़ा था बहुत दिक्कत होती थी, हमारे बच्चे भी परेसान थे, हम भी परेसान थे, खाना बनता था, वहां भीगता था, हम बहुत तकली में हैं, मोदी जी अब बेदियतों बनवाले हैं बच्चे माकान था बबुगा तूर बब पानी वनी गिरे रहे बाकी उच्छत मुलभ बबू सब कमजोर रहे हैं, पनी रहे ना तो पनी टपकत रहे हैं, बच्ची रोख परफान था भीग जा रहे हैं, कपला लगत ता सब जो है, तो अधि जब से यह परधान मंत्री जो पर उत्तर प्रदेश के बारा बंकी में प्रधानमंत्री आवास योजना से गरीब परिवारों के जीवन में आया बदलाव साफ देखा जा सकता है अपना पक्का घर मिलने से इन्हें मिला है आत्मविश्वास जो विकास की रह में आगे बढ़ने में इनकी मदद कर रहा है डिडी निउस के लिए बारा बंकी से नितिन च्रिवास्तो की रिपोर्ट